दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, पाँच दिन बाद बिहार में बढ़ेगी ठंड। पटना, गया, नालंदा, बेगूसराय सहित 19 जिलों में छाया कोहरा। दिसंबर के पहले सप्ताह से तेजी से गिरेगा पारा। जी हां, पटना, भोजपुर, गया, नालंदा और बेगूसराय सहित 19 जिलों में सुबह कोहरे के साथ हो रही सामान्य दिनों की अपेक्षा धूप निकलने में लगभग दो घंटे का समय लग जा रहा है।
है।
हालांकि धूप के बाद ठंड का एहसास खत्म हो जा रहा है, लेकिन आने वाले पाँच दिनों में दिन का तापमान गिरते ही दिन में भी ठंड शुरू हो जाएगी। पश्चिमी हवाएं पहाड़ों वाले ठंड के साथ बिहार में प्रवेश करेगी, जिससे दिन और रात का तापमान प्रभावित होगा। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि दिसंबर के प्रथम सप्ताह से बिहार के सभी जिलों में ठंड का प्रभाव बढ़ जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार झारखंड देश का सबसे गरीब राज्य, उत्तर प्रदेश टॉप फाइव में शामिल। कुपोषण के मामले में भी बिहार नंबर वन। जी हाँ, बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश देश के सबसे गरीब राज्यों में शामिल है। यह जानकारी नीति आयोग की रिपोर्ट से मिली है। नीति आयोग ने गरीब सूचकांक जारी किया, जिसके अनुसार बिहार देश का सबसे गरीब राज्य है।
है।
गरीबी सूचकांक के अनुसार बिहार के इक्यावन दशमलव इक्यानवे प्रतिशत आबादी गरीब है, जबकि झारखंड के बयालीस दशमलव सोलह प्रतिशत आबादी गरीब है। वहीं उत्तर प्रदेश में गरीबों की संख्या सैंतीस दशमलव नवासी प्रतिशत है। गरीबी सूचकांक में मध्य प्रदेश छत्तीस दशमलव पैंसठ प्रतिशत गरीबों के साथ चौथे स्थान पर है, जबकि मेघालय में गरीबों की संख्या बत्तीस दशमलव सड़सठ प्रतिशत है। केरल की स्थिति इस सूचकांक में सबसे अच्छी है, जहां मात्र जीरो पॉइंट इकहत्तर प्रतिशत आबादी गरीबी है। वहीं गोवा में तीन दशमलव छिहत्तर प्रतिशत, सिक्किम में तीन दशमलव बयालीस प्रतिशत, तमिलनाडु में चार दशमलव नवासी प्रतिशत और पंजाब की आबादी का मात्र पाँच दशमलव उनसठ प्रतिशत गरीब है। आपको बता दें कि बिहार में कुपोषण के मामले देश में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद झारखंड का नंबर आता है।
आप है।
कुपोषण के मामले में मध्य प्रदेश तीसरे, उत्तर प्रदेश चौथे और छत्तीसगढ़ पांचवें स्थान पर है। अगली बड़ी खबर, बिहार में नौकरी का अवसर, स्वास्थ्य विभाग में होगी सात हजार पदों पर बहाली। जी हां, बिहार स्वास्थ्य विभाग बड़े पैमाने पर नौकरी देने जा रही है। बिहार पैरामेडिकल भर्ती के लिए जल्द ही अधिसूचना जारी की जाएगी। विभागीय सूत्रों के अनुसार भर्ती प्रक्रिया के माध्यम से चिकित्सक, विशेष डॉक्टर और एएनएम भर्ती के बाद पैरामेडिकल कर्मियों की नियुक्ति पर विचार किया जाएगा। जल्द ही आधिकारिक वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन भी जारी किया जाएगा। बताया जाता है कि नियुक्ति परीक्षा राज्य की तकनीकी सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाएगी। जानकारी के अनुसार कुल सात हजार पदों पर भर्तियां निकाली जाएगी। कुल पदों में से पंद्रह सौ उनचालीस पद फार्मासिस्ट, एक हजार छियानवे ओटी सहायक, सत्रह सौ बहत्तर लैब टेक्नीशियन, एक सौ तिरसठ ईसीजी टेक्नीशियन और सोलह सौ अड़तीस ड्रेसर के पदों पर भर्ती की जाएगी।
बड़ी खबर, बिहार में लागू हुआ बीएच सीरीज, नई गाड़ी खरीदने वालों को ही मिलेगा इस सीरीज का नंबर। जी हां, राज्य कैबिनेट के निर्णय के बाद बिहार में बीएच सीरीज लागू हो गया है। परिवहन विभाग ने गुरुवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। सचिव संजय कुमार अग्रवाल की ओर से आदेश में कहा गया है कि बीएच सीरीज अधिसूचना जारी होते ही प्रभावी हो गया है। अब नई गाड़ी खरीदने वालों को ही बीएच सीरीज मिलेगा, लेकिन इस सीरीज को वही लोग ले सकेंगे जिनका एक राज्य से अधिक में वास्ता पड़ रहा है। मसलन केंद्र सरकार के वैसे कर्मी जिनका तबादला एक से दूसरे राज्यों में हुआ करता है। इसके साथ ही निजी कंपनी के कर्मियों में भी जिनका तबादला अधिक राज्यों में हुआ है वे भी बीएच सीरीज ले सकेंगे। सरकारी हो या गैर सरकारी कर्मी या व्यापारी, सबों को बीएच सीरीज लेने के समय कागजात जमा करने होंगे, जिससे यह साबित हो सके कि उनका वास्ता एक से अधिक राज्यों में पड़ेगा। परिवहन विभाग के अधिकारियों के अनुसार एक से अधिक राज्यों में नौकरी या व्यवसाय करने वालों को बीएच सीरीज मिलने से सुविधा होगी। बड़ी खबर, बिहार में क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट बनवाने के लिए अच्छी खबर, सरकार ने दी प्रमाण पत्र को लेकर बड़ी राहत। जी हां, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बनवाने में कठिनाइयों का सामना करने वाले आवेदकों के लिए अच्छी खबर है। अब उन्हें किसी प्रकार की नौकरी के आवेदन करने के लिए क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बनाने में अलग से जाति, आवासीय एवं आय प्रमाण पत्र नहीं बनवाना पड़ेगा। अब सीधे क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र निर्गत किए जाएंगे। इसमें सभी आवश्यक बिंदु अंकित रहेंगे। यही नहीं, इसमें उनके माता-पिता के वेतन या पेंशन तथा कृषि से होने वाले आय को नहीं जोड़ा जाएगा। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के केंद्र सरकार के क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बनाने में दिशा निर्देश का अनुपालन नहीं होने से संबंधित स्पष्टीकरण पूछे जाने के बाद सामान्य प्रशासन विभाग ने सभी डीएम, प्रमंडलीय आयुक्त, चयन आयोग, अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव व सचिव को स्पष्टीकरण पत्र भेजा है। अगली बड़ी खबर, सरकारी जमीन पर किया कब्जा तो नीतीश सरकार भेजेगी जेल, डीएम और कमिश्नर को आदेश, अतिक्रमण करने वालों के खिलाफ करे कार्रवाई। जी हाँ, बिहार में सरकारी जमीन पर कब्जा करने वालों को जेल की सजा भुगतनी होगी। इसके अलावा बीस हजार रुपये तक जुर्माना भी भरना होगा। इसके लिए नीतीश सरकार ने कमिश्नर से लेकर डीएम तक को कार्रवाई करने का अधिकार दे दिया है। ये अधिकारी सरकारी जमीन पर कब्जा करने वालों से जवाब तलब कर सकेंगे। राज्य सरकार ने सरकारी जमीन को अतिक्रमण मुक्त करने का अभियान तेज करने का फैसला किया है। इसी के साथ राज्य के सभी जल निकायों को भी अतिक्रमण मुक्त करना है। यह आदेश राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने पहले ही जारी किया था, लेकिन कार्य में शिथिलता को देखते हुए विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक सिंह ने एक बार फिर से सभी प्रमंडलीय आयुक्त और जिलाधिकारियों को दिया है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में शराबबंदी के खिलाफ बोलना भी गुनाह, सीएम नीतीश ने दिलाई नहीं पीने की शपथ, कहा जो खोलने की मांग करते हैं उनकी भी जांच हो। जी हां, बिहार में शराबबंदी के खिलाफ बोलना भी अब खतरनाक हो सकता है। ऐसा करने वाले लोग जांच के दायरे में आ सकते हैं। सीएम नीतीश कुमार ने शुक्रवार को शराबबंदी को लेकर दिलाई जा रही शपथ में ऐसे संकेत दिए हैं। मकसद उन नेताओं पर लगाम लगाना है जो लगातार शराबबंदी को खत्म करने पर बयानबाजी कर रहे हैं। इनमें विपक्ष के साथ ही सत्ता नेता विधायक शामिल है। नीतीश कुमार ने ऐसे लोगों को कड़ी फटकार लगाई है। बड़ी खबर, बिहार ने सबसे जल्दी न्याय का बनाया रिकॉर्ड, बच्ची से दुष्कर्म के आरोपी को एक दिन में उम्र कैद की सजा। जी हां, बिहार के न्याय के मामले में देश के अंदर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। एक बच्ची से दुष्कर्म के आरोपी को कोर्ट ने केवल एक दिन के अंदर ही उम्र कैद की सजा सुनाई है। जी हां, मामला अररिया जिले का है। अररिया जिले में पोक्सो एक्ट के विशेष न्यायालय ने एक बच्ची से दुष्कर्म के मामले में एक ही दिन में गवाही और बहस पूरा करते हुए अभियुक्त को दोषी करार दिया और साथ ही साथ आजीवन कारावास की सजा भी सुना दी। दुष्कर्म के इस मामले में एक दिन के अंदर आरोपी को सजा सुनाई जाने के पीछे पुलिस से लेकर अभियोजन पक्ष तक की कड़ी मेहनत और कोर्ट का कमिटमेंट भी वजह माना जा रहा है। अगली बड़ी खबर, सीबीएसई के छात्रों और अभिभावकों को बड़ी राहत, एडमिशन के लिए नहीं लेनी होगी अनुमति। जी हां, central board of secondary education ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए सभी स्कूलों को निर्देश दिया है कि विदेशी या दूसरे समानांतर बोर्ड से आकर सीबीएसई के स्कूलों में नामांकन लेने पर अब उन्हें बोर्ड से अनुमति लेने की जरूरत नहीं होगी। पहली नौवीं से लेकर बारहवीं तक में नामांकन लेने पर बोर्ड से अनुमति लेने की जरूरत होती थी। सीबीएसई ने अपने समानांतर स्कूलों की सूची भी बोर्ड के साइट पर जारी कर दिया है। इससे बच्चों एवं अभिभावकों को काफ़ी राहत मिलेगी। मालूम हो कि पिछले वर्ष एवं इस वर्ष कोरोना संक्रमण के कारण काफ़ी संख्या में छात्र विदेशी बोर्ड छोड़कर सीबीएसई बोर्ड में स्कूल में नामांकन लिए हैं। उन छात्रों को राहत देते हुए सीबीएसई ने सूचना सभी स्कूल को भेज दिया है। अगली बड़ी खबर, बिहाटा में बन रहे बस स्टैंड के विरोध में सड़क पर उतरे सैकड़ों किसान, कहा जान दे देंगे पर जमीन नहीं, सरकार बस स्टैंड को कहीं और ले जाए। जी हां, बिहाटा प्रखंड के कन्हौली गांव के किसानों ने कन्हौली में नए बस स्टैंड निर्माण को लेकर विरोध कर दिया है। किसानों का कहना है कि वह अपने उपजाऊ जमीन को किसी भी कीमत पर बस स्टैंड नहीं बनने देंगे। किसानों ने विरोध करते हुए कहा कि वह अपनी जान दे देंगे लेकिन अपनी जमीन को बस स्टैंड के लिए सरकार को नहीं देंगे। बड़ी खबर, बिहार विधानसभा के आसपास जुलूस और प्रदर्शन पर रोक, धारा 144 लागू। जी हां, बिहार विधानसभा का सत्र 29 नवंबर से 3 दिसंबर तक संचालित होगा। इसे लेकर विधानसभा के आसपास 100 मीटर की परिधि में सदर एसडीओ की ओर से धारा 144 लागू कर दी गई है। साथ ही जुलूस और प्रदर्शन पर भी रोक लगा दी गई है। सदर एसडीओ नवीन कुमार की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि पाँच या उससे अधिक लोग विधानसभा के आसपास एकत्रित नहीं हो सकते हैं। प्रदर्शन, जुलूस और हथियार के साथ इलाके में चलना प्रतिबंधित किया गया है।
आदेश तीन दिसंबर तक लागू रहेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के इस ज़िले में केवल दस हज़ार रुपये में मिलेगी शादी करने की सुविधा। जी हाँ, बिहार के जहानाबाद ज़िले के शहर के प्राय हर वर्ग के लोगों को मात्र दस हज़ार रुपये में विवाह समेत अन्य आयोजन करने की सुविधा मिलेगी। इस सुविधा से सर्वाधिक लाभ गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार के लोगों को मिलेगा। शहर में जो परिवार शादी विवाह के आयोजन के लिए महँगे दर पर उपलब्ध होटल या रेस्ट हाउस को बुक करने में असमर्थ रहते हैं, वैसे लोग इसका लाभ पूरी तरह उठा सकेंगे। शहर के निचली रोड में जहानाबाद नगर परिषद के पुराने कार्यालय भवन को विवाह भवन के रूप में तब्दील कर दिया गया है। उसे कुछ आधुनिक भी बनाया गया है। गुरुवार को स्थानीय सांसद चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी ने विवाह भवन का विधिवत उद्घाटन किया। उन्होंने इस मौके पर कहा कि किसी भी आयोजन के लिए कम कीमत पर इसका लोग लाभ उठा सकेंगे। यूट्यूब वाले खान सर की पॉलिटिक्स, वोट मांगते वक्त कहा प्रत्याशी पैसा दे तो ले लो पर उसे वोट मत दो, प्रचार से दोस्त बना मुखिया। जी हाँ, सोशल मीडिया स्टार पटना वाले खान सर की पॉलिटिक्स में एंट्री हो गई है। वे सीधे किसी चुनाव में नहीं उतरे हैं, लेकिन दोस्त के लिए पंचायत चुनाव का प्रचार ज़रूर किया। प्रचार के दौरान उनका एक वीडियो खूब देखा जा रहा है। इस वीडियो में वैशाली ज़िले के सदैव बुज़ुर्ग ब्लॉक की सलाह पंचायत का है। खान सर अपने दोस्त विपिन सर के लिए प्रचार कर रहे थे। विपिन सलाह पंचायत से मुखिया पद के प्रत्याशी थे। उन्हें 101 वोटों से जीत मिली है। प्रचार के वीडियो में खान सर ने लोगों से किसी प्रत्याशी की ओर से पैसे दिए जाने पर न बिकने की अपील की थी। कहा था कि अभी एक खस्सी भी पाँच हज़ार में मिलता है, फिर आदमी एक हज़ार में कैसे बिक सकता है? एक हज़ार के बदले पाँच हज़ार लीजिए, लेकिन वोट अपनी मर्ज़ी से दीजिए। बड़ी खबर, अब ट्रेन में आपकी बर्थ पर आएगा गर्मा गर्म खाना। 10 दिसंबर तक ट्रेनों में लग जाएगी पेंट्री कार, एक कैटरिंग से स्टेशन पर मंगा सकते हैं खाना। जी हाँ, अब ट्रेनों में आपको खाने के लिए स्टेशनों पर परेशान नहीं होना होगा। कोरोना काल से पहले की तरह की आपके बर्थ पर गर्मा गर्म लजीज व्यंजनों की थाली पहुँच जाएगी। इतना ही नहीं, आप एक कैटरिंग का इस्तेमाल कर बाहर से भी मनचाही स्टेशन पर खाना मंगा सकते हैं। आईआरसीटीसी ने बिहार के तेरह ट्रेनों में पेंट्री कार की सेवा शुरू करने की तैयारी कर ली है। 10 दिसंबर तक तेरह ट्रेनों में व्यवस्था हो जाएगी और इसके बाद अन्य ट्रेनों में पेंट्री कार लगाई जाएगी। बताया जा रहा है कि 20 दिसंबर तक अन्य 10 से अधिक ट्रेनों में पेंट्री कार की व्यवस्था की जाएगी। और अंत की बड़ी खबर, टमाटर की बढ़ती कीमतों से राहत नहीं, दो महीने तक टमाटर के दाम नहीं घटेंगे। रिपोर्ट में ज़्यादा बारिश को बताया महँगा होने की वजह। जी हाँ, सब्जियों की महँगाई अभी थमने वाली नहीं है। खास तौर पर टमाटर को लेकर अभी दो महीने और लोगों को महँगाई की मार झेलनी पड़ सकती है। इसकी वजह ज़्यादा बारिश बताई जा रही है। कृषि रिसर्च की रिपोर्ट में सामने आया है कि टमाटर की खेती करने वाले बड़े राज्यों में से एक कर्नाटक में बारिश के कारण स्थिति इतनी खराब है कि वहां भी सब्जियों को महाराष्ट्र के नासिक से मंगाना पड़ रहा है। आपको बता दें कि कर्नाटक में सामान्य से 105 प्रतिशत ज़्यादा बारिश हुई है। वहीं आंध्र प्रदेश में सामान्य से 40 प्रतिशत और महाराष्ट्र में 22 प्रतिशत ज़्यादा बारिश हुई है। ये राज्य अक्टूबर से दिसंबर तक के बीच मेन सप्लायर के रूप में सामने आए हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार राज्य में गरीबी खत्म करने के लिए बिहार सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।